इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि जो PAN Card Aadhar Card यहाँ पे लिंक कराने के अब कुछ ही दिन बाकी है तो उसमें लिंकिंग में क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो वैसे तो हम लोगों ने लिंकिंग मेथड के ऊपर कई सारे वीडियो बना रखे हैं, आप लोग के एफएक्यूज़ के लिए एक स्पेशली डेडिकेट वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले। इसके अलावा कैसे प्रोसेस होगा इसका भी वीडियो बना चुका हूँ। तो यार इन सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। लेकिन देखिए हमारे इंडिया के अंदर ना अभी 63 करोड़ से भी ज़्यादा पैन कार्ड होल्डर्स है और उसके अंदर अभी अराउंड जो है 50 करोड़ तक यहाँ पे जो है लोगों ने पैन कार्ड अपना आधार कार्ड के साथ में लिंक करा लिया है। लेकिन अभी भी कई लोग यहाँ पे जो है बचे हुए हैं, अब उनको क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है और उसका क्या क्या सॉल्यूशन निकल सकता है, तो वो चीज़ें जानने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो देखिएगा सबसे पहले जो बड़ी प्रॉब्लम जो लोगों को आती है वो आती है नेम और डीओबी की प्रॉब्लम। जी हाँ, तो देखिए होता क्या है ना, अगर मान लीजिए आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड के अंदर आपका नाम या आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो दोनों ही डिफरेंट है, मतलब पैन कार्ड में अलग है और आधार कार्ड में अलग है, तो आपको दोनों को मैच करवाना पड़ेगा, तभी आपका PAN Card Aadhar Card के साथ में लिंक हो पाएगा। अब गाइस इसके लिए सॉल्यूशन क्या है, आपके पास में दो सॉल्यूशन है। अगर लेट सपोज अगर आपकी डिटेल जो है पैन कार्ड के अंदर करेक्ट है तो आपको आधार कार्ड को करेक्शन करवाना पड़ेगा। इसके लिए सिंपली आपको अपने नियर बाई जो सेंटर होता है, आधार कार्ड का जो सेंटर होता है गवर्नमेंट का, वहाँ पे जाना है, थंब प्रिंट लगाना है और सिंपली आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है या जो भी सिंपली आपका नेम है उसको पैन कार्ड के अकॉर्डिंग एग्जैक्ट वही स्पेलिंग और वही डेट ऑफ बर्थ आपको आधार कार्ड के अंदर सिंपली अपडेट करवाना पड़ेगा। तो गाइस ये तो हो गया पहला तरीका। लेकिन लेट सपोज आपके आधार कार्ड के अंदर अगर सारी डिटेल्स करेक्ट है लेकिन पैन कार्ड के अंदर चीज़ें गड़बड़ है, तो पैन कार्ड के अंदर करेक्शन कैसे होगा? तो देखिए पैन कार्ड में ऐसे ही करेक्शन नहीं होगा। यहाँ पे पैन कार्ड की जो लेट फीस थी बेसिकली लिंकिंग कराने की हज़ार रुपये, पहले आपको वो पे करनी पड़ेगी। वो पेमेंट करोगे ना तभी जाके एनएसडीएल की वेबसाइट पे जाके आप जो है अपना पैन कार्ड और आधार कार्ड को जो यहाँ पे करेक्शन करवा सकते हो। मतलब सिंपली बात है, आधार कार्ड के अंदर जो डिटेल्स डली हुई होगी वही चीज़ें यहाँ पे आपके पैन कार्ड के अंदर रिफ्लेक्ट कर जाएगी। तो देखिएगा इस यहाँ पे लोगों को जो पेमेंट की प्रॉब्लम आ रही है या पेमेंट कैसे करना है, तो मैं आपको एक सिंपल सा यहाँ पे जो एक वापस वे बता देता हूँ। तो देखिएगा इस आपको क्या करना है, सिंपली आपको सबसे पहले इस लिंक के ऊपर जाना है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे आपको सिंपली अपना पैन नंबर डालना है। सो गाइस जैसे यहाँ पे आप ओटीपी के थ्रू वेरीफाई कराएंगे, यहाँ पे आपका जो है नाम आ जाएगा। उसके बाद में सिंपली आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे तीन टैब्स आएगी, आपको सिंपली यहाँ पे इनकम टैक्स चूज करना है। अब गाइस सबसे बड़ी जो लोग यहाँ पे गलती कर रहे हैं कि असेसमेंट ईयर उनको लगता है कि अभी तो बाईस तेईस चल रहा है, तो यहाँ पे आपको बाईस तेईस सेलेक्ट नहीं करना है, आपको असेसमेंट ईयर यहाँ पे तेईस और चौबीस सेलेक्ट करना है। जी हाँ, तो देखिए असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस का मतलब सिंपली होता है कि फाइनेंशियल ईयर बाईस और तेईस हो गया। उसके बाद में गाइस टाइप ऑफ पेमेंट पूछेगा, तो आपको यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करना है अदर रिसिप्ट जो 500 यहाँ पे लिखा हुआ है वो सिंपली कोड आपको सेलेक्ट करना है। अगर इन दिनों में से कुछ भी गड़बड़ हुई और आपने पेमेंट कर दिया, मान लो आपने बाईस तेईस सेलेक्ट किया था और आपने जो माइनर कोड है वो भी कुछ और सेलेक्ट किया और आपने पेमेंट कर, कर दिया, तो भाई आपके पैसे डूब जाने वाले हैं, आप उस पेमेंट को भूल जाओ, उसका कुछ भी नहीं हो सकता। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान से डालनी है और अगर आपने गलत तरीके से डाल भी दिया तो अगेन यहाँ पे आपको यही चूज करके आपको वापस पेमेंट करना पड़ेगा।
अब गाइस क्या करना है, आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है तो अपने आप ही आपका जो अदर वाला कॉलम होगा ना उसके अंदर आपको हज़ार रुपये दिख, दिख जाएंगे, आपको मैनुअली डालने की जरूरत नहीं है। अगर लेट सपोज यहाँ पे कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है कि हज़ार रुपये यहाँ पे हमें नहीं दिखता है, तो उस केस में आप लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली वाला जो अदर वाला कॉलम है वहाँ पे मैनुअली हज़ार रुपये टाइप कर सकते हैं। अगर आपने टैक्स के अंदर भी टाइप कर दिया ना हज़ार रुपये तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपका जो माइनर कोड था जो पहले हम लोगों ने डाला हुआ था बस वो करेक्ट होना चाहिए। बाकी चारों कॉलम में अगर कहीं पर भी हज़ार रुपये डलता है तो अल्टीमेटली वो लेट फीस का ही पार्ट माना जाएगा, तो उसके अंदर कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। उसके बाद में गाइस सिंपली आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस लोग ना यहाँ पे आके बेसिकली कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता है नेट बैंकिंग में तो इतनी सी नेट बैंकिंग दी हुई है, मेरे पास तो भैया अदर बैंक है तो उसमें मैं कैसे पेमेंट करूंगा। गाइस उस केस में लोग क्या करते हैं ना, बेसिकली एनएफटी आरटीजीएस वाला ऑप्शन चूज करते हैं, जबकि ये बेवकूफी है। यहाँ पे मैं आपको सिंपल तरीका बताऊंगा। देखो ऊपर अगर आप टैब देखोगे तो net banking, debit card, pay at counter और आरटीजीएस एनएफटी चूज किया हुआ है। तो देखिए नेट बैंकिंग में क्या हुआ, कुछ ही बैंक के साथ इन लोगों ने टाइप किया हुआ है। अगर आपका बैंक है इस लिस्ट के शामिल तो आप उसको सिंपली सेलेक्ट कर लो और आपके पास में नेट बैंकिंग की यूजर आईडी और पासवर्ड है तो उससे आप पेमेंट कर दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन लेट सपोज आपके पास में इनमें से कोई भी बैंक अकाउंट नहीं है तो सिंपली सेकंड ऑप्शन पे चले जाओ, डेबिट कार्ड। अब डेबिट कार्ड में भी क्या चक्कर है, केवल आपको चार बैंक्स मिलेंगे, इन चारों बैंक्स में ही आपको यूज करना पड़ेगा। तो भाई अगर इसके अलावा भी अगर आपके पास में दूसरे बैंक का कार्ड है तो इसको भी आप स्किप कर दो। और गाइस सबसे जो बेस्ट वे है ना वो क्या है, सिंपली आपको जाना है पेमेंट गेटवे के ऊपर। तो गाइस इन लोगों ने क्या कर रखा है, तीन बैंकों के साथ में मेजरली टाइप कर रखा है। अब पेमेंट गेटवे का मतलब क्या होता है, पेमेंट गेटवे का मतलब ये होता है कि उस गेटवे के ऊपर आप इंडिया के अंदर जितने भी बैंक्स हैं उन सभी के यूपीआई हो गए, उन सभी के डेबिट कार्ड्स हो गए, उन सभी के क्रेडिट कार्ड्स हो गए, उन सभी की नेट बैंकिंग हो गई, यानी ये चारों मेथड के थ्रू आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। देखिए गाइस अगर मैं चार्जेस की बात करूँ तो तीनों के जो पेमेंट गेटवे है, जो केनरा बैंक का है, जो फेडरल का है, जो कोटक का है, तीनों पे अलग अलग है, लेकिन यूपीआई के ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं है और डेबिट कार्ड के ऊपर थोड़ी सी यहाँ पे हल्की सी फीस है जो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी मैं आपको जो पर्सनली यहाँ पे रिकमेंड करूंगा वो कोटक महिंद्रा बैंक का पेमेंट गेटवे करूंगा, जो कि काफी ज्यादा फास्ट है, एकदम रिलायबल है और इसके चार्जेस भी यहाँ पे सबसे कम है। मतलब डेबिट कार्ड पे तो ये फीस लेगा ही लेगा नहीं और यूपीआई पे भी कोई फीस नहीं लेगा। तो ये बेस्ट तरीका है डेबिट कार्ड और यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करने का। सो गाइस यहाँ पे आपको सिंपली कोटक महिंद्रा बैंक को यहाँ पे चूज आउट कर लेना है और सिंपली कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी पूरी एक समरी आ जाएगी और पे now button के ऊपर क्लिक करके आप किसी भी बैंक का debit card, credit card, UPI कुछ भी यूज करके पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब गाइस कई लोगों को प्रॉब्लम क्या थी ना, जैसे आप जैसे आप देख सकते हो उस वीडियो के अंदर मैंने बताया था, जैसे आप यहाँ पे चालान को डाउनलोड करते हो पेमेंट करने के बाद में, तो कई लोगों का ये चालान वगैरह जनरेट नहीं होता है और वो घबरा जाते हैं कि भाई पेमेंट तो मेरा कट गया, क्या हजार रुपए मेरे डूब गए। देखिए बिल्कुल ऐसा नहीं है गाइस। उस केस में आपको क्या करना है, आपको कम से कम तीन से चार दिन का यहाँ पे सिंपली वेट करना पड़ेगा। या तो क्या होगा, अगर वो हजार रुपए अगर फेल हुआ है ट्रांजेक्शन, फिर भी अगर आपके अकाउंट से डेबिट हुआ है, या तो वो क्रेडिट हो जाएगा। या गाइस आपको क्या करना है, आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट के ऊपर अपना एक अकाउंट बनाना है। इसी वेबसाइट के ऊपर सेम सिंपली अपना पैन नंबर, एक पासवर्ड सेट कर लो। उसके बाद में गाइस क्या करना है, ऊपर जाना है ई फाइल के अंदर, यहाँ पे करना है आपको फॉर्म छब्बीस ए एस चेक। तो जैसे आप चार पांच दिन हो जाएंगे उसके बाद में ये प्रोसेस करना है आपको। गाइस आपको यहाँ पे व्यू टैक्स क्रेडिट फॉर्म के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे जो असेसमेंट ईयर है आपको तेईस और चौबीस सेलेक्ट करना है और व्यू के अंदर आपको एचटीएमएल सेलेक्ट करना है, व्यू एंड डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस आप जब नीचे नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे एक पार्ट सी करके आता है, details of the tax paid other than the TDS और द टीसीएस। तो आपका हज़ार रुपये अगर सक्सेसफुल हो चुका है और लेट सपोज आपका चालान भी जनरेट नहीं होता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको पूरी की पूरी डिटेल जो है ना यहाँ पे दिख जाने वाली है कि लेट सपोज आपका चालान सीरियल नंबर कितना है, आपका डेट ऑफ डिपॉजिट कितना है, आपका बीएसआर कोड कितना है, कितने हज़ार रुपये का आपने पेमेंट किया है। तो बिल्कुल भी घबराने वाली बात नहीं है, यहाँ से डिटेल्स आप सारी यहाँ जो है कॉपी पेस्ट मार सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद गाइस कई लोगों का क्वेश्चन ना पता है क्या आ रहा है कि लेट सपोज अगर आपने पेमेंट कर दिया है, ठीक है, तो जैसे मैंने आपको इस वीडियो बनाया बताया था, आप चार पाँच दिन बाद में अपना PAN Card Aadhar card number डालोगे तो आपकी जो पेमेंट की डिटेल है इस तरह से यहाँ पे फाइंड आउट हो जाती है और आप कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करके आप अपना लिंक करवा सकते हो। लेकिन कई लोगों के साथ में क्या हो रहा है, यहाँ पे ओटीपी की उनको प्रॉब्लम वगैरह फेस करनी पड़ रही है, या लेट सपोज उनकी इस तरह की रिक्वेस्ट तो चली जा रही है लेकिन उसके बावजूद भी उनका PAN Card Aadhar card जो है कई दिनों तक पेंडिंग पड़ा हुआ है, उनका लिंक वगैरह नहीं हो रहा है, तो उस केस में आपको कैसे चेकआउट करना है। तो गाइस इस केस में आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। आप क्या कर सकते हैं, इनकम टैक्स की वेबसाइट के ऊपर जाओ, यहाँ पे सिंपली आप my profile के ऊपर क्लिक करो। गाइस पहली चीज तो ये देख लो कि यहाँ पे आपका जो आधार नंबर है यहाँ पे आपको एग्जैक्टली दिखा देगा कि लिंक है कि नहीं है। कई बार हो सकता है अगर आप आउटसाइड दी पोर्टल जाओगे तो आपको अनलिंक दिखाएगा, लेकिन अंदर जाके आप चेक करोगे तो आपका यहाँ पे लिंक हो चुका होगा। और गाइस इन सब के बावजूद भी अगर आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पे ग्रीवेंस में जाना है, यहाँ पे आपको सबमिट ग्रीवेंस के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको दो डिपार्टमेंट मिलेंगे, एक मिलेगा यूटीआई का, एक मिलेगा एनएसडीएल का। तो यहाँ पे आप सिंपली एनएसडीएल के साथ में जा सकते हैं। और गाइस यहाँ पे आप सेलेक्ट जो कैटेगरी है इसके अंदर आपको काफ़ी सारी पैन रिलेटेड यहाँ पे कैटेगरी मिल जाएगी। तो आप यहाँ पे सिंपली अदर का ऑप्शन चूज करके अपनी जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम है वो सिंपली आप यहाँ पे ग्रीवेंस जो है गवर्नमेंट के साथ में सिंपली सबमिट करा सकते हैं कि आपको जो भी प्रॉब्लम वगैरह फेस करनी पड़ रही है तो उसका सिंपली आपको ईमेल के थ्रू यहाँ पे जो है गवर्नमेंट से यहाँ पे सिंपली रिवर्ट बैक मिल जाता है। इसके अलावा गाइस अगर आपका Twitter के ऊपर अकाउंट है तो यहाँ पे भी आप ग्रीवेंस रेज कर सकते हो। आप सिंपली इनकम टैक्स इंडिया को यहाँ पे टैग कर सकते हो और अपनी जो भी प्रॉब्लम है वो उनके साथ में शेयर कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी प्रॉब्लम के ऊपर इनकम टैक्स इंडिया का जो Twitter हैंडल है वो डेफिनेटली यहाँ पे रिप्लाई करता है आप लोगों को, और आप उनके साथ में अपनी जो डिटेल्स वगैरह वो यहाँ पे डीएम कर सकते हो। तो guys hope you like this video, please subscribe channel और इन सभी वीडियोस की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you guys, thank you very much.